कभी कभी क्या होता है ना, वही बेसिक से खाने को अगर हम अलग तरीके से बनाना तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और परिवार में सबको बहुत पसंद भी आने लगता है। जैसे कि दाल। दाल हमें मालूम है कि हमें अपनी डाइट में रोज़ शामिल करना चाहिए क्योंकि वो हेल्दी होते हैं, फिर भी हम उन्हें इग्नोर करते हैं। तो आज हम उसी दाल का बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी बनाएँगे जो बिहार में तो फ़ेमस है ही है, इसे बंगाल में, आसाम में भी बहुत ही ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, खाने में उतनी ही लाजवाब। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Hello everyone, welcome back my another mini cooking blog. और हमने यहाँ पर ली है मसूर की दाल। तो हमने एक कटोरी मसूर की दाल और इसे दो घंटा पहले भीगने के लिए रख दिया था। बहुत अच्छे से ये फूल गई तो थोड़ा सा अदरक डालकर बहुत थोड़ा पानी मिलाकर दरदरा पीस लेंगे। मसूर की दाल का ये वाली रेसिपी आप जब भी बनाए ना तो मसूर की दाल को एकदम पेस्ट नहीं पीसना है, थोड़ा सा हम दरदरा ही रखेंगे। इससे जो इसका फ्लेवर है ना दाल का वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। साथ ही इसमें थोड़ी सी हरी मिर्ची कट करके देंगे, थोड़ी सी नमक मिलाएँगे। नमक हम बाद में ग्रेवी में भी डालने वाले हैं, इसीलिए नमक का ध्यान रखेंगे। थोड़ा सा हल्दी और फ्रेश धनिया पत्ता और चार से पाँच कटी हुई प्याज मिक्स करेंगे। मसूर की दाल में प्याज का फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, पर्सनली मुझे तो बहुत ही पसंद है, लेकिन अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप कर दो, उसके बिना भी ये बहुत अच्छे बनेंगे। और आज की जो ये रेसिपी है मैं तीन लोगों के हिसाब से बना रही हूँ, आप जितने लोगों के लिए बनाएं कम ज़्यादा कर सकते हैं सारे इंग्रेडिएंट। इन्हें हमने मिक्स कर दिया है, साइड में रख देते हैं और जो ग्रेवी हम बनाएंगे उसकी तैयारी कर लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए दो बड़े प्याज लिए हमने यहाँ पे, इसमें एक छोटा टुकड़ा अदरक का दिया है, एक हरी मिर्ची। अगर आप चाहें तो इसके साथ लहसुन भी पीस सकते हैं, हमने लहसुन स्किप की है और इसे भी हम बहुत पतला नहीं मोटा नहीं, थोड़ा सा दरदरा पीस लेंगे। ग्रेवी के लिए प्याज तो हमने पीस लिया, अब उसके बाद हमने मसूर की दाल का जो मिक्सचर तैयार किया है उसका पकौड़ा फ्राई कर लेते हैं। तो हाथों में तेल लगाकर इस तरह शेप देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जैसे हम पकौड़ा फ्राई करते हैं बिल्कुल वैसे ही। तो पकौड़े ये ऐसे भी खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। तो चलिए ये तो फ्राई हो रहे हैं, तब तक हम ग्रेवी की तैयारी भी कर लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए कढ़ाई में दो चम्मच तेल, आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं आप ले सकते हैं। हमने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है, उसमें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच हींग, दो तेज पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च डाला। जब क्रैकल हो गया तो जो प्याज पीसी हुई थी वो हमने डाल दिया। इसे दो से तीन मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पे भूनेंगे। जब प्याज का कलर ब्राउन हो जाए तो दो टमाटर हमने ऐड किया रफली चॉप करके, और साथ ही सारे बेसिक मसाले, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे ढक ढक कर मीडियम टू लो फ्लेम पे मसालों को अच्छे से भून लेंगे, टमाटर को गलने देंगे। और जब मसाले बहुत अच्छे से भून के दो तीन मिनट लगेगा भुनने में तो इसमें हम पानी डालेंगे, ग्रेवी डालेंगे। और ग्रेवी आप उतना ही पतला बनाएं जो हम बहुत ही मज़े से राइस के साथ खा सके वैसा। और जब आपको लगे कि ग्रेवी बहुत अच्छे से बॉयल हो गए हैं उसके बाद हम इसमें पकौड़ा डालेंगे, क्योंकि अगर हमने पहले डाल दिया तो पकौड़ा बहुत सॉफ्ट होते हैं, ये टूट जाएंगे। देखिए पकौड़ा कितने मस्त लग रहे हैं देखने में।
यहाँ पे ग्रेवी भी बहुत अच्छे से बॉईल हो गई है क्योंकि ये तीन से चार मिनट हो गए हैं, उबल गया है बहुत अच्छे से। इसमें पकौड़ा डाल दिया हमने और पकौड़ा डालने के बाद बस इसे दो से तीन मिनट तक उबालेंगे, ज़्यादा नहीं बॉयल करेंगे, नहीं तो पकौड़े टूट जाएँगे, सॉफ्ट होते हैं बहुत इसीलिए। फ्रेश धनिया पत्ता डालेंगे, गैस का फ्लेम हमने ऑफ़ कर दिया है। बहुत ही मज़ेदार सी जो रेसिपी है ये तैयार है, masoor daal pakora curry. आप इसे ना राइस के साथ खाइएगा, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं। और अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ फिर से इसी तरह की रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, happy cooking.